आस्था का महापर्व यानी chathparv. हर साल कार्तिक मास में शुक्ल पक्ष की षष्ठी को chathparv मनाया जाता है। ये पर्व चार दिन तक चलता है। हिंदू धर्म में इसका विशेष महत्व है। खासतौर से उत्तर भारत का ये सबसे बड़ा पर्व है। छठ का व्रत संतान की लंबी उम्र और उज्जवल भविष्य के लिए रखा जाता है। ये आस्था का प्रतीक है। chathparv को सबसे कठिन पर्व माना गया है। आपको बता दें कि छत्तीस घंटे तक व्रती जल भी ग्रहण नहीं करते, यानी निर्जल रहते हैं। आपको बता दें कि इस बार chathparv की शुरुआत अठारह नवंबर सुबह नौ बजकर अठारह मिनट से हो रही है और समापन उन्नीस नवंबर रविवार सुबह सात बजकर तेईस मिनट पर। उदया तिथि के हिसाब से देखें तो उन्नीस नवंबर को छठ है। पहला दिन nahaye khaye का होता है। इस बार nahaye khaye सत्रह नवंबर को है। छठ पूजा में डूबते और उगते सूर्य को अर्घ दिया जाता है। chathparv के दौरान पहले डूबते और उगते सूर्य को अर्घ देने के दौरान सिंदूर चमकते दिखते रहना चाहिए, इसलिए महिलाएं रात भर सिंदूर लगाती हैं। दरअसल chathparv के दौरान डाल्यारोहण एक दिन पूर्व शाम और अगले दिन सुबह होता है। संध्या काल में खष्टी देवी भक्तवत्सला सुहागन है। इनके सुहागन के प्रतीक होने की वजह से रात भर सिंदूर करके इन्हें प्रसन्न किया जाता है। कहते हैं कि महिलाएं नाक से लेकर के सिर तक सिंदूर लगाती हैं, यानी कि जिससे पति की उम्र लंबी होती है, समाज में प्रतिष्ठा मिलती है, तरक्की मिलती है। छठ को जिस तरह से किया जाता है वो इसे कठिनतम व्रतों में से एक बना देता है। इसके नियम बेहद कड़े हैं। आपको बता दें कि छत्तीस घंटे तक निर्जल रहना तो एक नियम है ही, उसके अलावा तीन दिन तक नमक को छूना भी नहीं होता है। व्रती को घर के कोने कोने की सफाई करनी होती है। शाकाहारी भोजन ग्रहण कर व्रत की शुरुआत की जाती है। पहले दिन घर के सभी सदस्य व्रती के भोजन करने के बाद ही भोजन ग्रहण करते हैं। छठ पूजा का दूसरा दिन होता है kharna. kharna का मतलब है पूरे दिन का उपवास। व्रती इस दिन जल की एक बूंद तक ग्रहण नहीं करता या करती। व्रत का तीसरा दिन होता है संध्या अर्घ का। सूर्य षष्ठी को छठ पूजा का तीसरा दिन रहता है। डूबते सूर्य को अर्घ दिया जाता है। तीसरे दिन में छठ प्रसाद तैयार किया जाता है। प्रसाद के रूप में ठेकुआ और चावल के लड्डू बनते हैं। बांस की टोकरी में अर्घ का सूप सजाया जाता है। छठ व्रती तालाब या फिर पवित्र नदी में इकट्ठा होकर सामूहिक रूप से अर्घ देते हैं। ये आस्था का प्रतीक होने के साथ ही समाज में एकता का और समूह में किस तरह आप एक शक्ति रूप में आस्था को परिवर्तित करते हैं, इसका भी परिचायक है। चौथे दिन उगते सूर्य को अर्घ दिया जाता है। व्रती फिर एक होते हैं। अंत में कच्चे दूध का शरबत पी करके थोड़ा प्रसाद खाकर लोक आस्था का महापर्व छठ समापन होता है। वहीं आपको बता दें कि कोसी भराई की भी एक बहुत अहम रस्म होती है। आंगन या छत पर सूर्य षष्ठी की शाम अर्घ देने के बाद कोसी भराई पूजन होता है। चारों तरफ से गन्ने के समूह से छत्र बनाया जाता है। फिर लाल रंग के कपड़े में ठेकुआ, फल, केला रखकर गन्ने को छत्र से बांधा जाता है। गन्ने के छत्र के बीच मिट्टी का हाथी रखा जाता है, जिसके ऊपर मिट्टी के जलते हुए दिए के साथ सजाया जाता है। फिर छठी मैया के गीत गाए जाते हैं। छठ का पर्व ऐसा अलौकिक पर्व है जिसे देखना भर एक दिव्यता का एहसास दिलाता है। कहते हैं कि जो व्रती पूरे नियम के साथ छठ का पर्व करते हैं उसे अखंड सौभाग्य की प्राप्ति होती है।